हे दोस्तों क्याल चाला सुब का यहोप आप सब बहुत बहुत बढ़े आगे तो फाइनली इस वीडियो में अगेन हम वो टी 3 प्रो स्मार्टफन का कंपैरेजिन करने वाले हैं अगर आप कैमरा कंपैरेजिन वगरा चाहते हैं तो आपको कुछी दिनों में यहाँ पर मिल जाएगा तो चलिए अभी हम बात करते हैं दोने स्मार्टफन के बारे में दोने स्मार्टफन की प्रेजिंग अंडर 25,000 देखने जाते हैं वोरे मोर्टइस 50K尚े देखने उलता है जी में चाहते हैं यहाँ पर हमगरे में स्मार्टफन चाहिए। इस्मार्टफन भी dual rear camera के साथ ही देखने जाता है जिसमें primary camera 50 MP का जो की sony i-mx882 sensor के साथ मिलता है Scandi Lens 8 MP का 16 MP की selfie देखने जाती है यहां पर rear side में आपको 4K video recording का option देखने जाता है और यहां पर AI features भी आपको देखने को मिल जाते हैं स्मार्टफन के अंदर दोने स्मार्टफन में कुछ camera sample आपको हमाई display पर दिखा देता हूं जिससे आपको थोड़ी help होगी दोने स्मार्टफन camera quality जाचने में और यहांपर अगर मैं T3 Pro का camera थोड़ा बैटर देखने मुझाता है थोड़ा बहतरी वर्क करता हुआ देखने मुझाता है बाकि डिटेल में मैं इसका जब camera comparison लेकर आऊँगा स्मार्फोन देखने मुझाता है और कर देखने मुझाता है और कर देखने मुझाता है और अगर आप कोई बी कंटेंट वोज करते हो तो आप यहां पर बिल्कुल इंजोए करने वाले हो उस दूसरी तो भी वो टी 3 प्रों की बात को तो बैक में यह भी बीकल नैदर के साथ आता है एक बीगल लाइदर के साथ आता है यहां पर ड्रेट रियर साइड में आता हुटा बागी पतला स्मार्टफोन यह भी काफी अधर और फाफिग में 3D अम लट डिस्पले हां पर दे तो यहां पर वीवो T3 Pro स्मार्टफून की दिस्प्लेय थोड़ी बैटर हम जाती है थोड़े कलर से वहां पर अच्छे देख हम जाते हैं और जो आउडर विजिबिल्टी है वह भी T3 Pro में हमें थोड़ी अच्छी देखने को मिल जाती है अभी चल पड़ते हैं दोस्तों दोने स्मार्टफून की परफोर्मेंस और बैटी बैगप की तरफ और परफोर्मेंस की अगर मैं बात करता हूँ तो यहां पर हमें देखने हम जाता है दोस्ते अगर मैं बात करता हूँ यहां पर आपको धिसप्ले पर देखा रहा हूँ जिसे आपको थोड़ी हैल्पो होगी दोने स्मार्टफून की पावर को जानने में और यहां पर आप देख सकते हो जो वीवोस ट्यूव यानि आपरोर्च सीधा सीधा बाई दो लाग कहीं आपर फरक देख साथ जाता है जो कि काफी ज्यादा होता है और यहां पर गेमिंग की बात कूँ तो नो डाउट भी वह वह बैटी की बात करता हो तो motor age 50 fusion 5000 mh की बैटी के साथ आता है जहां पर 68 वोट का फास्ट आगा स्पोर्ट है जबकि motor age 50 fusion है यह 5500 mh की बैटी हमें प्रवाइड करवाएगा पर आपको 80 वोट का फास्ट आगा स्पोर्ट देख मिलेगा यानि जो बैटी बैकप है न वो तो आप वो T3 Pro में थोड़ा अच दोने स्मार्टफोन में से एक स्मार्टफोन चूज करना तो कौन सा करना चाहिए कौन सा स्मार्टफोन हमारे लिए बैस्ट हो सकता है देखो वैसे अगर मैं दोने स्मार्टफोन की बात कूड हो इनमें से एक स्मार्टफोन चूज करने की बात कूड तो नोट आउट आट